नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9sports पर। दोस्तों आईपीएल 2022 के मेगा ऑक्शन से पहले हुआ है बहुत बड़ा धमाका और आठों फ्रेंचाइजीज ने अपने जो चार चार खिलाड़ी के रिटेन करने का स्लॉट था वो कहीं ना कहीं भर लिया है। लेकिन कुछ टीमें ऐसी हैं जो दो खिलाड़ी खरीदते नजर आई, कोई तीन खरीदते नजर आया, किसी ने भी एक नहीं, नहीं खरीदा, ज्यादातर चार तीन दो ऐसा खरीदा ही खरीदा। लेकिन किस पर कितना दाव लगाया है, किसको रिलीज किया है, क्या रिलीज किया है, यहां पर कुछ बड़ी गलती कर दी रिलीज करते वक्त, तो वो सारी जानकारी आपको हमारी इस खास प्रोग्राम में मिलने वाली है। मेरा नाम है दीपक गुप्ता, मेरे साथ नीरज भंडारी सर जो आपको जानकारी देंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि कौन सा खिलाड़ी कितने में बिका है, उसके बाद बात करेंगे कि किस खिलाड़ी को रिलीज किस वजह से किया होगा, क्योंकि श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, राशिद खान, युजवेंद्र चहल और लॉकी फर्ग्यूसन जैसे कई खिलाड़ी हैं जो डिजर्विंग थे अपनी टीम में वापस जाने के लिए, लेकिन क्या उनकी वजह रही रिलीज करने की। तो बताइए सर, सबसे पहले यहां पर इस बार आईपीएल का सबसे महंगा खिलाड़ी अब तक के कौन से हैं?
सबसे महंगा खिलाड़ी, सबसे महंगा खिलाड़ी भी तो लग रहा है ऋषभ पंत हैं, जिन्होंने 16 करोड़ रुपए ऋषभ पंत का, मतलब महंगा खिलाड़ी क्या कह सकते हैं आप, अभी से कह नहीं कह सकते कि महंगे खिलाड़ी कोई भी खिलाड़ी यहाँ पे हो सकते हैं, क्योंकि अब मेगा ऑक्शन जनवरी के पहले हफ्ते में होना बाकी है, तो वहां पे पता लगेगा कि सबसे महंगा खिलाड़ी कौन हो सकता है।
जी। रोहित शर्मा है। जी। जी।
यहाँ पे तो एक निश्चित राशि निर्धारित थी हर टीम के लिए कि 45 या फिर 42 करोड़ रुपए आपको खर्च करने हैं, तो उनमें से 16 करोड़ रुपए आपको पहले कंटेंडर को देने हैं, दूसरे को आपको 12, तीसरे को 8 और चौथे को 6।
बयालीस करोड़ जी।
अगर आप 3 करते हो फिर आप 15, 12, 8 के 6 के साथ जा सकते थे। लेकिन आ, कह सकते हैं कि जिस तरीके से सबने 4 4 3 3 2 पंजाब किंग्स ने रिटेन कर रहे हैं, 3 आरसीबी ने रिटेन कर रहे हैं, 4 और सभी आ, आप अगर टीमों ने रिटेन करें तो इस तरीके से कह सकते हैं कि आप अगर 16 करोड़ की बात करते हैं तो इसमें दो ही नाम सामने आ रहे हैं, रोहित शर्मा का नाम सामने आ रहा है यहाँ पे, ऋषभ पंत हैं, केन विलियमसन, केन विलियमसन भी थे और उनको भी शायद 15 या 16 करोड़ रुपए में खरीदा गया है, 14 बिल्कुल।
रविंद्र जडेजा है, चौदह करोड़ में खरीदा जी,
और उसके बाद जडेजा भी हैं जिनको 16 करोड़ रुपए में खरीदा गया है।
सोलह करोड़ जी।
मतलब आप कह सकते हैं कि हाँ जी हाँ, विराट कोहली का शायद 2 करोड़ रुपए का यहाँ पे नुकसान हो गया, 17 करोड़ रुपए में आरसीबी की साइड से खेलते थे, अब 15 करोड़ रुपए में पहले आ, कह सकते हैं कंटेंडर के रूप में चुना भी गया था, लेकिन उन्हें सिर्फ 15 करोड़ रुपए भी यहाँ से अब मिलेंगे। तो जी हाँ, ये कुछ retention list है, इनके बारे में कुछ खर्चे भी हो चुके हैं अब कहीं खिलाड़ियों के।
जी। और जो दो नई फ्रेंचाइजी जुड़ी उनका जरा जानकारी दीजिए, क्योंकि दर्शक जानना चाहते हैं कि उनकी टीम का कप्तान कौन होगा, उनकी टीम में कौन हो सकता है, तो वो भी यहाँ पर कुछ खुलासा करिए।
अ, बिल्कुल, जिस तरीके से लखनऊ और अहमदाबाद नई नई टीमें हैं और इनको अब कह सकते हैं आज से लेके 25 दिसंबर तक के बीच में 3 ऐसे खिलाड़ी चुनने हैं जो यहाँ पे कह सकते हैं कि अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। मिलकर बल्कि इनके पास अब बहुत अच्छा मौका है कि जो आ, कह सकते हैं स्टार प्लेयर है, जो यहाँ पे अभी परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं, जो इनका चाहते हैं, जैसे के एल राहुल, ट्रेंट बोल्ट या फिर रबाडा, कह सकते हैं, ये बहुत सारे ऐसे प्लेयर अभी सामने हैं और आपको गिनाया तो मतलब सबने 3-3 2-2 प्लेयर रिटेन कर रहे हैं, तो मतलब जितने भी 6-7 प्लेयर जो छूटे हुए किसी भी टीम के, जैसे दिल्ली कैपिटल्स फॉर्म में थी, मुंबई इंडियंस फॉर्म में थी, केकेआर फॉर्म में थी, इन सबके प्लेयरों को चुनने की अब भरमार यहाँ पे है। अब लखनऊ और अहमदाबाद यहाँ पे मौका खोज रही होगी कि हम सभी खिलाड़ियों के पास जाएं, उनको पैसे के लालच दें और उनको खरीदें, तो एक अच्छा मौका उनके पास।
जी,
और एक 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 और इनके कह सकते हैं कि अनकैप्ड जो होते हैं प्लेयर, उनको भी खरीदने का मौका है लखनऊ और अहमदाबाद के पास।
क्योंकि हमने देखा अनकैप्ड के रूप में शाहरुख खान जैसा बड़ा खिलाड़ी इस बार आईपीएल के ऑक्शन से हमें पहले देखने को मिल सकता है इन तीनों इन दोनों फ्रेंचाइजीज में किसी एक के साथ जुड़े। लेकिन अब नजर होगी आईपीएल की जो फ्रेंचाइजीज है उनके पर्स पर भी कि उनकी पर्स में अब कितना रकम बचा है। क्या चार खिलाड़ियों पर ज्यादा पैसा तो नहीं खर्च कर दिया? क्योंकि अगर देखा जाए तो मुंबई इंडियंस ने चार खिलाड़ी रिटेन किए, महेंद्र सिंह धोनी सीएसके की तरफ से रिटेन किए गए बारह करोड़ की बड़ी रकम पर। तो क्या ये बड़ा दाव खेला गया? क्या इसकी जगह कोई और, मतलब जो महेंद्र सिंह धोनी माना चेन्नई सुपर किंग्स से खेलते हैं, खेलने भी चाहिए, लेकिन क्या महेंद्र सिंह धोनी से ज्यादा कोई डिजर्विंग था इस समय? क्योंकि देखा जाए तो महेंद्र सिंह धोनी कितने साल खेलेंगे ये भी आपसे नहीं छुपाए, हमसे भी नहीं छुपाए, तो वो चीज नजर आती है। लेकिन शार्दुल ठाकुर, दीपक चहर हो गए, फैफ डू प्लेसिस हो गए, या यूं कहें कि सैम करन और ड्वेन ब्रावो जैसे खिलाड़ी को इग्नोर किया गया, क्या वहां पर जगह बनती थी किसी एक की?
जी नहीं, धोनी के अलावा मुझे लगता है कि धोनी के अलावा किसी भी और प्लेयर को यहाँ पे रिटेन करने का कह सकते हैं कि आ, सोच भी रहे होंगे सीएसके की टीम, सीएसके के फैंस। और हम भी नहीं चाहते कि धोनी आ, कह सकते हैं यहाँ से बाहर जाए, जरूर चाहते हैं कि धोनी आगे भी एक दो साल और खेले। और चेन्नई ने सबसे अच्छा ये करा है कि उनको सेकंड नंबर पर रखा है, फर्स्ट नंबर पर जडेजा को रखा है जो ऑलराउंडर के रूप में जो भविष्य माने जा रहे हैं सीएसके के। तो शायद अभी कह सकते हैं कैप्टन धोनी ही रहेंगे, लेकिन उनके कह सकते हैं वाइस कैप्टन हो सकते हैं कि जडेजा हो जाए यहाँ पे और वो इस पदभार को संभाले, तो आने वाले टाइम में हमें जडेजा भी कैप्टनसी करते हुए दिख सकते हैं। तो जी हाँ, अब कह सकते हैं कि किस हर टीम के पास कितने करोड़ रुपए वापस बचे हैं इस ऑक्शन में। आप अगर बयालीस करोड़ रुपए किसी ने खर्च करा है, किसी ने उससे कम खर्च करा है, किसी ने ज्यादा mega auction में जाने के लिए अपने पास पैसे बचाए, तो उन सबकी जानकारी आपको दे देता हूं। तो मुंबई इंडियंस के पास चार प्लेयर को रिटेन करने के बाद यहाँ पे अड़तालीस करोड़ रुपया बचे हैं ऑक्शन ऑक्शन में जाने के लिए।
48, जी बिल्कुल। जी,
उसके बाद सीएसके के पास चार प्लेयर रिटेन करने के बाद उनके पास भी अड़तालीस करोड़ रुपए बचे हैं लैपटॉप ऑक्शन में जाने के लिए। केकेआर के पास भी अड़तालीस करोड़ रुपए बचे हैं, क्योंकि जिन टीमों ने चार चार प्लेयर रिटेन करे उनको यहाँ पे सिर्फ अड़तालीस करोड़ रुपए उनके पास अब कुल बचे होंगे, क्योंकि जो आ, अब सामने जो mega auction होने जाएगा जनवरी के पहले हफ्ते में, उनके पास सिर्फ अड़तालीस करोड़ रुपए यहाँ से होंगे खर्च करने के लिए प्लेयरों पे। तो देखना हो किस तरीके से अब आगे होता है। डीसी के पास यहाँ पे 47.5 करोड़ रुपए अभी mega auction में जाने के लिए बचे हैं। ये किस तरह से बचे हैं दीपक, ये हम मतलब 47
मतलब हमने देखा कि 16 करोड़ उन्होंने ऋषभ पंत को दिए, उसकी बात करें कि किसके बाद उन्होंने 9 करोड़ दिया अक्षर पटेल को, ठीक है, उसके बाद उन्होंने साढ़े सात करोड़ शायद पृथ्वी शॉ को और साढ़े छह करोड़ ओनिक नोरकिया को, यानी कि उन्होंने सोलह बारह आठ छह वाला रूल फॉलो नहीं करते हुए सोलह तो ऋषभ पंत को दिया ही दिया, बाकी उनकी खिलाड़ियों की जो डिजर्विंग एक अमाउंट हो सकता है जिसमें वो मान जाए, जिसमें वो रुक जाए उनकी टीम के लिए, वो उनका अमाउंट दिया गया है।
जी,
और डीसी के यहाँ पर जो को ऑनर थे उन्होंने ये बात कही कि ये जो mega auction का रूल्स बनाया गया है बहुत खराब बनाया गया है, क्योंकि आप खिलाड़ियों को पिछले तीन चार साल से तैयार करते हो कि आगे वो आपके साथ देंगे फ्यूचर में, लेकिन आप mega auction करा देते हो। जैसे हमने देखा कि श्रेयस अय्यर इनके छूट गए, इनकी बात करें अश्विन हो गए, मार्कस स्टोइनिस हो गए इनके, और इनके ओपनिंग बल्लेबाज ओपनिंग रबाडा हो गए बिल्कुल, और कई सारे और भी खिलाड़ी हैं जो मतलब ललित यादव इनकी टीम में थे, तो मतलब कई सारे एक्सपीरियंस खिलाड़ी, कई सारे युवा खिलाड़ी जिनको इन्होंने तैयार किया, हर बार इनको साथ देते थे।
रबाडा हो गया, अश्विन हो गए, शिखर धवन हो गए।
हैट शिमरन हेटमायर को नहीं भूल सकते हम, तो कई सारे ऐसे खिलाड़ी जिनको इन्होंने तैयार किया, लेकिन अब वो दूसरी फ्रेंचाइजीज के लिए मौका बनाते नजर आएंगे।
बिल्कुल, और आरसीबी के पास तीन प्लेयर रिटेन करने के बाद बचे हैं यहाँ पे 57 करोड़ रुपए। यहाँ पे मतलब कह सकते हैं कि सबसे एक सेकंड हाईएस्ट कह सकते हैं। उसके बाद सनराइजर्स हैदराबाद के पास भी तीन प्लेयर रिटेन करने के बाद 68 करोड़ रुपए ऑक्शन में बचे हैं अभी। और राजस्थान रॉयल्स के पास भी तीन प्लेयरों को रिटेन करने के बाद बासठ करोड़ रुपए अभी लेफ्ट बचे हैं ऑक्शन में जाने के लिए। उसके बाद पंजाब किंग्स के पास सबसे ज्यादा 72 करोड़ रुपए ऑक्शन में जाने के लिए लगा रही है।
इन्होंने दो ही खिलाड़ी खरीदा और दो खिलाड़ी ऐसे रिलीज किए ना जो मतलब रात की नींद उड़ा सकते हैं किसी भी टीम की। मोहम्मद शमी और केएल राहुल ही काफी हैं इनकी पंजाब किंग्स के लिए, और साथ ही साथ हरप्रीत बरार, रवि बिश्नोई जैसे, शाहरुख खान जैसे खिलाड़ी को रिलीज किया गया। क्या सोच के रिलीज किया ये समझ नहीं आ रहा।
निकोलस पूरन, निकोलस पूरन जैसे खेल, बिल्कुल।
निकोलस पूरन को रिलीज किया गया, तो कई सारे ऐसे खिलाड़ी थे जो उनकी जी
और एडम मार्करम जितना अच्छा खेल रहे थे, मेरे हिसाब से उनको भी यहाँ पे अगर रिटेन कर लेते तो उससे अच्छी बात क्या हो सकती थी। लेकिन उन्होंने सारा पैसा अब ऑक्शन में जाने के लिए सोचा है। दो प्लेयर इन्होंने सिर्फ यहाँ पे अक्षरदीप सिंह और कह सकते हैं कि मयंक अग्रवाल को ही चुना है।
पंजाब किंग्स की शुरुआत ही ऐसी रही है, हम देखते हैं जब भी पांव पर खड़े होने की कोशिश करती है तो जब भी कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। साल 2014 के ये फाइनल में पहुंची थी आईपीएल के, जॉर्ज बेली तब शायद कप्तान थे, केकेआर ने इनको फाइनल हराया था तो वो वहां से ही खड़े हो गई थी, लेकिन मैक्सवेल का साथ छूटा, फिर जॉर्ज बेली ने कप्तानी छोड़ दी, कई सारे खिलाड़ी छोड़कर चले गए, तो ये टीम बिखरती बनती रहती है।
जी हाँ, ये थे कुछ यहाँ पे मतलब राशियों के बीच में खेर हेर फेर होगा। बहत्तर करोड़ रुपए अभी पंजाब किंग्स के पास बचे हैं। प्लस बहुत सारी ऐसी टीमें हैं जिन्होंने ऑक्शन में जाने के लिए ज़्यादा पैसे अभी बचाए नहीं है। जैसे 48 करोड़ रुपए, 48 करोड़ रुपए अभी एमआई और डीसी, सीएसके, इन सब के पास अभी 48 करोड़ रुपए बचे हैं, 47.5 डीसी के पास बचे हैं।
लेकिन कुछ खिलाड़ी ऐसे भी जी।
मतलब हाँ, कुछ पैसे इनके पास भी हैं। क्या ये अब आने वाले टाइम में कुछ महंगे खिलाड़ियों को खरीद सकते हैं जो इनकी टीम में पहले से शामिल थे? क्या इनको ये अब तो राइट टू मैच कार्ड का जो ये कह सकते हैं कार्ड था वो भी अब यूज नहीं हो सकता मेरे हिसाब से।
रूल्स था,
तो अब कह सकते हैं कि नए प्लेयरों को यहाँ से जोड़ना पड़ेगा। मतलब अगर कोई जैसे राशिद खान है, सनराइजर्स हैदराबाद के पास आ, कितने रुपए वापस बचे हैं यहाँ से आ, जाने के लिए? जैसे आपको बता दें कि सनराइजर्स हैदराबाद के बाद 68 करोड़ रुपए लेफ्ट ऑप्शन में बचे।
उन्होंने तीन ही तीन ही खिलाड़ी रिटर्न किए।
अगर राशिद खान को जो बड़े जैसे 20 30 20 25 करोड़ रुपए में अगर mega auction में जा चले जाते हैं तो क्या उन्हें वो रिटेन करना चाहेगी अपनी टीम में वापस दोबारा से?
वही चीज इंटरेस्टिंग होगी mega auction के लिए।
क्योंकि
लेकिन अब बात कर लेते हैं कुछ ही ऐसी टीम की जिनके कुछ ऐसे खिलाड़ी रिलीज किए गए हैं जिन्होंने होश उड़ा दिए। जैसे हम सीएसके से बात करें, Shardul Thakur, Deepak Chahar, Faf du Plessis second highest scorer.
नहीं, उनका तो सही है, उनका तो सही है। मुझे लगता है कि सीएसके के रिटेन के अलावा कोई कोई ज़्यादा इतना कुछ हो रहा है।
तो आईपीएल का आप देख लीजिए, कोलकाता का,
मुझे बस दिक्कत ये है कि हाँ, एमआई का भी सही लग रहा था, कुछ ज़्यादा उसमें फ़र्क है नहीं, लेकिन केकेआर का हो सकता है कि थोड़े से बैंगलोर का, मुझे उस बैंगलोर की तो लगी रही थी कि एक तरह से टीम सारी चेंज दिखेगी हमें आने वाले टाइम में, और एसआरएच की भी ऐसी लग रहा था कि चेंज दिखेगी, राजस्थान रॉयल्स का भी ऐसे दिख रहा था कि चेंज ही होगी।
बैंगलोर का,
लेकिन जो पंजाब किंग्स ने करा है कि दो ही प्लेयर रिटेन करे, प्लस मोहम्मद शमी को वापस नहीं लिया है। तो ये एक थोड़ा सोचने वाली बात थी कि मोहम्मद शमी को क्यों वापस नहीं लिया गया है और सिर्फ दो ही प्लेयर को रिटेन किए गए, मयंक अग्रवाल और अक्षरदीप सिंह को, जब आपके पास मोहम्मद शमी जैसा एक्सपीरियंस गेंदबाज सामने है।
जी।
तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये पंजाब किंग्स ने बहुत कुछ यहाँ पे वो कराया, थोड़ा उलटफेर कर दिया यहाँ पे।
तो ये था दोस्तों अब तक की सारी जानकारी जो भी आईपीएल रिटेंशन जुड़ी सामने आई है। अगर आपको कुछ सवाल भी हैं तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, हम उनका रिप्लाई जरूर देंगे, पूरी कोशिश करेंगे। साथ ही साथ इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का सेकंड टेस्ट भी होना है तो उसकी भी जानकारी आपको हमारे इस चैनल से मिलती रहेगी। बाकी अभी दो फ्रेंचाइजीज की खरीद और मतलब कुछ खिलाड़ियों की बिक्री बाकी है तो वो भी जानकारी मिलेगी। तो चैनल सब्सक्राइब कर बने रहेगा हमारे साथ। और यही था दोस्तों आज का प्रोग्राम में आपका हमारा साथ, धन्यवाद।